Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की रेसिपी उन पेरेंट्स के लिए है जिन्हें यह शिकायत रहती है कि उनका बच्चा कुछ खाता नहीं है और बहुत ही दुबला पतला और कमज़ोर है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, जो बच्चों को काफ़ी पसंद आता है और यह बच्चों का वज़न और ताकत बहुत जल्दी से बढ़ाने में बहुत ही हेल्पफुल है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक छोटा आलू लिया है, जिसका छिलका निकाल दिया है। इसको हम छोटा-छोटा काट लेंगे। जैसे ही यह कट जाएगा, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, जिससे यह काला ना पड़े। एक पैन को गर्म कर लिया है, इसमें कटे हुए आलू को ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसको ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तीन से चार मिनट के बाद आलू अच्छे से पक जाएँगे। इन्हें आप चाकू या स्पून से चेक कर लें कि यह पक गए हैं या नहीं। हमें इन्हें इतना पकाना है कि यह स्पून से अच्छे से मैश हो जाए। इनको हल्का ठंडा होने देंगे और इन्हें स्पून से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें ग्रेट भी कर सकते हैं। एक पैन को गर्म कर लेंगे, इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। कोशिश करें कि घी गाय का हो। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें मैश किए हुए या ग्रेट किए हुए आलू ऐड करेंगे। आलू की क्वांटिटी आप अपने बच्चे के एज के अकॉर्डिंग लें। अब हम इनको चलाते हुए एक मिनट के लिए भूनेंगे। जैसे ही आलू भुन जाएगा, इसमें थोड़ा सा दूध मिलाएँगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको दो से तीन मिनट के लिए दूध के साथ पकने देंगे। थोड़ी देर बाद इसमें अपनी चॉइस का स्वीटनर ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो स्वीटनर ना डालें, आलू की वजह से यह हल्का मीठा हो जाएगा। इसमें बहुत थोड़ा सा ड्राई फ्रूट का पाउडर ऐड करेंगे या ड्राई फ्रूट को काट कर ऐड करेंगे। इसको हम डिज़ायर कंसिस्टेंसी आने तक पकने देंगे। जैसे ही डिज़ायर कंसिस्टेंसी आ जाएगी, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हल्का गर्म बच्चे को खिलाएं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे।